Hello everyone, tarot with M Singh में मैं अपने सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं ये जो रीडिंग लेकर आई हूँ, ये रीडिंग है no Contact Situation वालों के लिए। अगर आपके लाइफ में जो भी आपके पार्टनर हैं, चाहे हस्बैंड हैं, चाहे आप कमिटमेंट का वेट कर रहे हैं, जो भी आपके करंट पार्टनर हैं, उनके साथ अगर आपकी no Contact Situation है, अगर आपकी बातचीत पूरी तरीके से बंद है या बहुत नॉमिनल बातचीत हो रही है, तो आपके लिए ये रीडिंग मैं लेकर आई हूँ। यहाँ पे मैंने 3 पाइल्स रखे हुए हैं। पहला है पाइल नंबर 1 पर्पल स्टार, दूसरा है पाइल नंबर 2 ब्लू स्टार और तीसरा है पाइल नंबर 3 रेड स्टार। जो भी स्टार का कलर आपको अट्रैक्ट कर रहा हो या 1 2 3 नंबर आपको अट्रैक्ट कर रहा हो, आप उसके हिसाब से रीडिंग देख सकते हैं। ठीक है, आप चाहें तो तीनों पाइल्स देख सकते हैं, जो भी सिचुएशन आपसे रेजोनेट करेगी वो आपके लिए है। ठीक है, अगर आपको पाइल चूज़ करने में दिक्कत होती हो, पाइल्स के टाइम स्टैम्प डिस्क्रिप्शन में मेंशन है, आप चाहें तो डायरेक्टली अपनी पाइल पे भी जाके वीडियो को एंजॉय कर सकते हैं। So pile number 3 and pile number 2 को मैं अभी साइड में रखती हूँ। जिन्होंने भी पाइल नंबर 1 ये पर्पल स्टार चूज़ किया है, अब मैं उनके लिए रीडिंग करूँगी। देखती हूँ कि आने वाले समय में आपके पार्टनर कब तक आपसे बात कर सकते हैं, साथ ही साथ उनकी करंट सिचुएशन क्या है। ओके एंजल्स, प्लीज़ गाइड करें। जिन्होंने भी pile number 1 purple colour choose किया है, उनके पार्टनर्स की करंट सिचुएशन क्या है, करंट सिचुएशन क्या चल रहा है उनकी लाइफ में, प्लीज़ गाइड करें। Pile number 1 current situation, pile number 1 के पार्टनर्स की करंट सिचुएशन क्या चल रहा है उनके लाइफ में। Okay okay fine. Bottom of the deck है the tower. Definitely आप लोगों में किसी बात को लेकर फाइट हुई है, लड़ाई हुई है, इसीलिए no Contact Situation है। डेफिनेटली टावर का कार्ड बॉटम में आया है, जो कि ऑब्वियस है। आप दोनों हर्ट हैं, सैड हैं। अब मैं देखती हूँ कि सिचुएशंस क्या हैं, क्यों टावर मोमेंट आया है आपके रिलेशनशिप में। King of Pentacles, the Strength, Seven of Swords, King of Swords, Nine of Pentacle, Judgment, Six of Pentacle, King of Wand, the Star, the Moon, Eight of Cups, Ten of Swords, Nine of Cups and Three of Wands. सभी साइंस हैं यहाँ पे, मैं क्लियर कर दूँ। Aquarius, Libra, Gemini, Cancer, Pisces, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius and साथ ही साथ है हमारे पास सभी साइंस हैं, कैप्रिकॉर्न, वर्गो, टॉरस। यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ जिन्होंने भी पाइल नंबर 1 चूज़ किया है उनके पार्टनर ने उन्हें, कुछ लोगों के पार्टनर ने उन्हें हर्ट किया है, चीट किया है, धोखा दिया है, उनसे कोई बात छुपाई है, किसी तरह का ऐसा डिसेप्शन, कोई गलत काम किया है जो कि उनको पता चल गया है, शायद इस वजह से टावर मोमेंट आया है, आपसे मूव ऑन कर लिया है उन्होंने। ठीक। कुछ लोगों के पार्टनर पूरी तरह से पैसा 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 पैसा, फाइनेंसेस, फाइनेंस पे इतना ज़्यादा फोकस्ड हैं, हो सकता है पास्ट में नुकसान हुआ हो, किसी तरह का घाटा हुआ हो जिसकी भरपाई कर रहे हैं, पूरी तरह से अपने काम पे ध्यान दे रहे हैं, शायद इस वजह से आपको टाइम ना दे पा रहे हों, क्योंकि पूरी तरह से सेल्फ ऑब्सेस्ड हैं, अपने काम पे ध्यान दे रहे हैं, जो कि अच्छी बात है, लेकिन साथ ही साथ आपको भी ध्यान देना चाहिए। मे बी शायद इस वजह से आपका लड़ाई हुआ है। कुछ लोगों की लाइफ में उनके पार्टनर सिंगल पेरेंट हो सकते हैं, मैरिड हो सकते हैं, ऑलरेडी इंगेज्ड हो सकते हैं। ठीक है। उन लोगों की लाइफ में डेफिनेटली थर्ड पार्टी है, इस वजह से फाइट्स हुई हैं। हो सकता है किसी रीज़न से उनकी थर्ड पार्टी ने उन्हें बोला हो, बात करने के लिए मना किया हो, कंट्रोलिंग हो, इस वजह से हर्ट हुआ है। कुछ लोगों की लाइफ में पेरेंट्स का इशू है, मदर इश्यूज़ हैं, स्पेशली पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं, जिस वजह से हर्ट हुआ है। डेफिनेटली पाइल नंबर 1 ये सीन मुझे लग रहा है no Contact Situation के पीछे। यहाँ पे अब मैं अगर इन कार्ड्स को देखूँ तो मैं बता सकती हूँ कि आपके पार्टनर भले मूव ऑन कर लिया आपसे, आपको छोड़ के चले गए, मूव ऑन कर लिया, ठीक, ब्रेकअप हो गया, लेकिन अब वो इंतज़ार कर रहे हैं, हो सकता है लॉन्ग डिस्टेंस हो। हैंग्ड मैन का कार्ड है जो बता रहा है कि वो आपके साथ वापस से न्यू स्टार्ट करने की सोच रहे हैं, सोच रहे हैं अब किस मुंह से जाऊं, क्या बोलूँगा, क्या कहूँगा। ठीक, अगर ऑलरेडी मैरिड हैं तो जजमेंट का कार्ड आया है, या तो आपसे लीगली मैरिज करना चाहते हैं, उस मैरिज से निकलना चाहते हैं, बैलेंस लाना चाहते हैं सिचुएशन में, जो भी सिचुएशन ख़राब हुई थी, आपको बहुत मिस कर रहे हैं, आपके लिए बोल्डली स्टेप लेना चाहते हैं, स्ट्रेंथ इकट्ठा कर रहे हैं, विश कर रहे हैं कि उनकी विश पूरी हो जाए, सरेंडर किया हुआ है भगवान पे और उन्हें उम्मीद भी है कि हो जाएगी। ये है करंट एनर्जी पाइल नंबर 1 के पार्टनर्स की। ठीक, अब मैं देखती हूँ नेक्स्ट एक्शन वो क्या लेने वाले हैं। ओके एंजल्स, प्लीज़ गाइड करें। जिन्होंने भी पाइल नंबर 1 चूज़ किया है, कब तक Call Message आ सकता है, कब तक, क्या होगा नेक्स्ट एक्शन, उनके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है, कब तक Call Message आ सकता है, प्लीज़ बताएं। I need 3 more cards, 3 more cards angels for pile number 1। Okay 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 okay, बॉटम ऑफ the deck है नंबर 5, ऑब्स्टिकल एंड चैलेंजेस। यहाँ पे जो कार्ड्स आए हैं उससे तो अभी पाइल नंबर 1 मुझे क्लियरली लग रहा है कि आपके पार्टनर थर्ड पार्टी में बहुत बुरी तरह से फंसे हुए हैं। आपको इसीलिए उन्होंने खुद से दूर किया हुआ है। देखिए बंदा कैसे दूर कर रहा है, वो हर्ट है बहुत ज़्यादा, आपसे दूर होके खुश नहीं है, अपने दिल पे पत्थर रख के आपको अपने से दूर किया हुआ है इनके वजह से। अब ये थर्ड पार्टी या तो फैमिली हो सकती है जो कि आपके रिलेशनशिप के खिलाफ हो, या तो फिर उनके लाइफ में कोई और पर्सन है जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा सैड हैं, हर्ट हैं, ठीक, डिप्रेस्ड हैं और मूव ऑन किया है आपसे। लेकिन उम्मीद है, पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड का कार्ड आया है। उनकी आंखों के ऊपर जो पट्टी बंधी है बहुत जल्द उतरने के चांसेस हैं। ट्रुथ का कार्ड आया है, वहाँ से मूव ऑन करेंगे। अभी बहुत ऑब्स्टिकल्स हैं लेकिन यूनिवर्स उन्हें गाइड करेगी। आप उनकी डेस्टिनी में हैं। हो सकता है पास्ट में उन्होंने आपको छोड़ दिया हो, रिजेक्ट किया हो आपके ऑफ़र को। Base chakra, definitely financial condition ठीक नहीं रही होगी, काफ़ी हद तक उन्होंने इम्प्रूव किया लेकिन अभी फ़िलहाल लॉसेस में हैं। आपके साथ शादी करना चाहते हैं, आपके साथ एक न्यू बिगिनिंग करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा है। ऑप्शंस हैं, क्या करूँ, कैसे करूँ, किसे चुनूँ, प्लानिंग कर रहे हैं। आपकी तरफ लीगली एक्शन लेना चाहते हैं, टैरो से भी आया, हो सकता है कोर्ट मैरिज करें। Victory in future definitely victory मिलने के चांस हैं। आपके लिए नंबर 6 इम्पॉर्टेंट है। 6 आवर्स, 6 डेज, 6 वीक्स या 6 मंथ भी लग सकते हैं। पाइल नंबर 1 देखती हूँ एंजल्स आपके लिए क्या गाइडेंस दे रहे हैं। Okay, a year from now abundance, definitely एक साल के अंदर आपके लाइफ में अबंडेंस आनी निश्चित है। जैसा मैंने पहले ही कह दिया कि अभी क्योंकि वो बुरी तरह से फंसे हुए हैं, ऑब्स्टिकल्स हैं बहुत ज़्यादा, थर्ड पार्टी बहुत कंट्रोलिंग है, लेकिन वो स्टैंड लेने की पूरी कोशिश करेंगे। पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड का कार्ड आया है, साथ ही साथ 4 ऑफ वैंड्स का कार्ड आया है जो बता रहा है कि आपकी शादी होगी, लेकिन एक साल तक भी लग सकता है मैक्सिमम। अबंडेंस आपकी लाइफ में उनके आने से अबंडेंस आएगी, हैप्पीनेस आएगी। सो ये थी पाइल नंबर 1 की रीडिंग, जिन्होंने भी ये पर्पल कलर चूज़ किया था। अगर आपकी सिचुएशन से ये रीडिंग रेजोनेट की हो, होप पॉजिटिव रहिए, मैनिफेस्ट करिए और अपने ऊपर पूरी तरह से फोकस्ड रहिए, सेल्फ लव कीजिए। आपकी लाइफ में थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन अबंडेंस आनी निश्चित है। सो अगर आपको मेरा चैनल पसंद हो, मेरी रीडिंग्स पसंद हो, आपसे रेजोनेट करती हूँ, तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much, take care, bye bye. Hello pile number 2, जिन्होंने भी ये ब्लू कलर का स्टार चूज़ किया था, अब मैं उनके लिए रीडिंग करूँगी। देखती हूँ कि जिन्होंने भी पाइल नंबर 2 चूज़ किया है उनके पार्टनर अगर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है तो एग्जैक्टली क्या उनकी करंट सिचुएशन है, किस वजह से आप लोगों की बातचीत नहीं हो पा रही है, क्या रीज़न है इसके पीछे। ओके एंजल्स, प्लीज़ गाइड करें। जिन्होंने भी पाइल नंबर 2 चूज़ किया है ब्लू कलर, उनके पार्टनर्स की current energy, okay, current energy pile number 2 के पार्टनर्स की, प्लीज़ गाइड करें एंजल्स। पाइल नंबर 2 के पार्टनर्स की करंट एनर्जी, प्लीज़ गाइड करें angels. Okay, current energy pile number 2 के पार्टनर्स की, क्या चल रहा है उनके लाइफ में, क्या है उनके सबकॉन्शियस माइंड में, क्यों बात नहीं कर रहे हैं, क्यों छुपा रहे हैं, क्या छुपा रहे हैं, प्लीज़ गाइड करें angels. This is my last shuffle angels. अगर और कोई कार्ड आना चाहता है तो आ जाए। बॉटम ऑफ the deck है king of wands. Fiery nature के हो सकते हैं, फायर साइन हो सकते हैं आपके पार्टनर, बोल्ड हो सकते हैं, अट्रैक्टिव हो सकते हैं, पब्लिक फिगर हो सकते हैं, पॉपुलर हो सकते हैं, एक्शन लेना चाहते हैं। वाओ, यहाँ पे साइंस बता दूं मैं, यहाँ पे है कैप्रिकॉन, वर्गो, टॉरस, काफ़ी स्ट्रांग है कैप्रिकॉन, वर्गो, टॉरस। Then हमारे पास है एक्वेरियस, लिब्रा, जेमिनाई। उसके बाद हमारे पास है कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो। ठीक, यहाँ पे सभी साइंस मौजूद हैं। यहाँ पे मैं क्लियरली देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर प्लानिंग कर रहे हैं पूरी तरह से आपके लाइफ में आने के लिए। जो भी सिचुएशन है, जिस भी वजह से उन्होंने आपको ब्लॉक किया या बात करना छोड़ दिया, यहाँ पे जस्टिस का कार्ड आया है तो आपको न्याय ज़रूर मिलेगा। यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर, कुछ लोगों के पार्टनर डेफिनेटली इस पाइल में पैसों में बैलेंस लाना चाहते थे, बहुत फाइनेंशियली बहुत परेशान रहे होंगे। कुछ नया स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें उनको सक्सेस मिल सकती है, प्रमोशन मिल सकता है, ग्रोथ मिल सकता है। पैसों को लेकर काफ़ी कॉन्शियस रहे हैं जिसकी वजह से आप पे ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाए हैं। हो सकता है आपसे बोलते हों कि मैं डिस्टर्ब मत करो, मैं बहुत बिज़ी हूँ, काम कर रहा हूँ, और फिर भी अगर आपने उन्हें चेज़ किया तो उन्होंने ब्लॉक कर दिया। ऐसी सिचुएशन हो सकती है।
कुछ लोगों के लिए यहाँ पे पेरेंट्स का इशू हो सकता है, यहाँ पे मदर इश्यूज हो सकते हैं स्ट्रांगली। हो सकता है उनके लाइफ में अगर ऑलरेडी कोई पर्सन है, अगर वो ऑलरेडी मैरिड है किसी और के साथ तो डिवोर्स हो सकता है यहाँ पे, क्योंकि जस्टिस का कार्ड आया है। कार्मिक रिलेशंस के साथ डील कर रहे हैं, वहाँ से अपनी एनर्जी को क्लेंस करना चाहते हैं। अगर फैमिली इश्यूज थे, फैमिली नहीं मान रही थी, तो यहाँ पे फैमिली के मानने के पूरे चांसेस हैं, क्योंकि यहाँ पे आया है page of swords with six of pentacles. Definitely balance आएगा सिचुएशन में, हो सकता है पेरेंट्स मान जाए। ठीक, यहाँ पे आपके साथ एक सॉलिड कमिटमेंट देना चाहते हैं, अपने इमोशंस एक्सप्रेस करना चाहते हैं, न्यू बिगिनिंग करना चाहते हैं आपके साथ। आपको खोना नहीं चाहते किसी भी हालत में, आपको लेकर बहुत प्रोटेक्टिव हो रहे हैं। अगर पेरेंट्स का इशू था या अगर कोई और पर्सन ऑलरेडी उनके लाइफ में था तो वो वहाँ से बाहर निकल सकते हैं। पूरी तरह से विश कर रहे हैं, सरेंडर किया हुआ है भगवान पे, चाहते हैं कि एक मैजिक हो जाए और सब ठीक हो जाए। यहाँ पे बोल्डली एक्शन लेना चाहते हैं, आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं। बहुत उनके इमोशंस हाई हैं इस समय, क्विकली डिसीजन ले सकते हैं, बहुत क्विकली। पाइल नंबर 2, यहाँ पे आया है स्ट्रेंथ विद जजमेंट। डेफिनेटली यहाँ पे कुछ तो जजमेंट होने वाला है आपकी सिचुएशन में। जिन्होंने भी पाइल नंबर 2 चूज़ किया है, मैक्सिमम लोगों की लाइफ में पॉजिटिव रिजल्ट्स आने के चांसेस हैं। देखते हैं नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है, कब तक बातचीत हो सकती है आपकी उनसे। पाइल नंबर 2 के पार्टनर्स कब तक बातचीत कर सकते हैं, साथ ही साथ उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें। I need 5 cards. Number 7, 7 hours, 7 days, 7 weeks या 7 मंथ। 7 इम्पॉर्टेंट है, हो सकता है 7 डेज। बहुत पैशनेट हैं आपके लिए, बहुत मिस कर रहे हैं, बहुत याद कर रहे हैं आपको। Okay, again 6 of pentacles, balance लाना चाहते हैं। फाइनेंशियली भी काफ़ी हद तक उन्होंने बैलेंस लाया है। अब इस रिलेशनशिप के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, स्ट्रेटजी बना रहे हैं, ये उनका नेक्स्ट एक्शन है। हो सकता है पास्ट में play boy play girl type image हो, काफ़ी ज़्यादा एडिक्टिव हो सकते हैं किसी चीज़ को लेकर, या तो वर्कहोलिक हो सकते हैं, या तो किसी तरह का नशा कर सकते हैं। फाइनेंशियली भी बहुत परेशान हो सकते हैं। बॉटम से है हमारे पास positive movement forward. Solar plexus chakra, हो सकता है स्टमक में कोई प्रॉब्लम हो, ठीक है। येलो कलर पहनिए, पाइल नंबर 2 के पार्टनर्स के लिए है, आप भी चाहें तो यूज़ कर सकते हैं उनको हील करने के लिए। यहाँ पे मैं क्लियरली देख पा रही हूँ कि आपके लिए 7 नंबर इम्पॉर्टेंट है। साथ ही साथ अगर उन्होंने आपको हर्ट किया, आपको चीट किया, आपको धोखा दिया, आपको बहुत पॉजिटिव हो रहे हैं आपके लिए। उन्हें लग रहा है कि मैंने तो छोड़ दिया या मैंने तो हर्ट कर दिया, कहीं वो मूव ऑन ना कर ले। उनको अंदर अंदर ये डर खा रहा है। मूव ऑन तो कर लिया उन्होंने, कुछ ना कुछ रीज़न दे के आपसे झगड़ा करके चले गए, लेकिन अब चाहते हैं कैसे भी बैलेंस आ जाए। ये देखिए 5 6 7 8, ठीक, यहाँ पे डेफिनेटली उनका ये स्टेप है, स्टेप बाय स्टेप। पहले मूव ऑन कर लिया, फाइनेंसेस का रीज़न हो या थर्ड पार्टी सिचुएशन हो, अब चाहते हैं बैलेंस आ जाए। कैसे आए? पेशेंटली प्लानिंग करना चाहते हैं और फिर आपकी तरफ पॉजिटिवली बढ़ना चाहते हैं। बहुत मिस कर रहे हैं आपको, बहुत पॉजिटिव हो रहे हैं, शक भी कर रहे हैं, कहीं आपको देख लिया या आपकी फ़ोटोज़ देख ली सोशल मीडिया पे, अरे आप खुश कैसे हैं। ठीक, आपको खुश देख के भी इनको टेंशन होती है, ऐसा फील हो रहा है। हो सकता है अनब्लॉक करके बोलें भी, बहुत तुम तो बहुत खुश हो, ठीक, तुम तो बहुत इंजॉय कर रही थी या कर रहे थे। अभी फ़िलहाल तो ये सिचुएशन है, डेफिनेटली फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी हद तक इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं, मूव ऑन किया है, किसी तरह की सच्चाई, किसी तरह का ट्रुथ उनको पता चला है, लेकिन बहुत जल्द सक्सेस मिलेगी आपको। ठीक है, इसमें आपके लिए 7 नंबर इम्पॉर्टेंट है। Pile number 2, 7 hours, 7 days, 7 weeks या 7 मंथ। मोस्टली मैं वीक्स तक ही लेती हूँ। ओके एंजल्स, जिन्होंने भी पाइल नंबर 2 चूज़ किया है उनके लिए क्या एंजल गाइडेंस है please. Oh my God, big happy changes, opportunity, beautiful. Pile number 2, big happy changes, opportunity. पैसा आने वाला है, माँ लक्ष्मी की कृपा होने वाली है आप लोगों पे इन the near future. साथ ही साथ आपके पार्टनर काफ़ी तेज़ी से आपकी तरफ आने वाले हैं। Big happy changes are coming your way. So pile number 2, अगर आपकी सिचुएशन से ये रीडिंग रेजोनेट की होगी तो आपके लाइफ में बिग हैप्पी चेंजेस आ सकते हैं, अपॉर्चुनिटी आ सकती है इन the near future. अगर आपसे ये रीडिंग रेजोनेट करती है, अगर मेरी रीडिंग्स आपको अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। Thank you so much, take care, bye bye. Hello pile number 3, जिन्होंने भी ये रेड कलर का क्यूट सा स्टार चूज़ किया है, अब मैं उनके लिए रीडिंग करूँगी। देखती हूँ कि क्या सिचुएशन है करंटली आपके पार्टनर की, क्यों आपके साथ बातचीत बंद किया है, क्या चल रहा है उनके लाइफ में। ओके एंजल्स, प्लीज़ गाइड करें। जिन्होंने भी पाइल नंबर 3 चूज़ किया होगा उनकी एनर्जी, उनके पार्टनर की करंट एनर्जी क्या चल रही है, क्या चल रहा है इनके पार्टनर्स की लाइफ में, प्लीज़ गाइड करें एंजल्स।
क्या चल रहा है पाइल नंबर 3 के पार्टनर्स की लाइफ में? प्लीज़ गाइड करें angels. This is my last shuffle. अगर और कोई कार्ड आना चाहता है तो आ जाए। एक कार्ड और आया है। बॉटम ऑफ the deck है हमारे पास एक brand new fresh passionate romantic new start करना चाहते हैं आपके साथ। अगर एंडिंग हो चुकी है तो न्यू बिगनिंग तो निश्चित है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि सन निकले ही ना। सन डूबता है तो दूसरे दिन निकलता भी है। So always be positive, nothing is impossible. पहला कार्ड है 2 of swords, 10 of swords, 8 of swords, 2 of cups, 3 of pentacles, the world, death, knight of cups, judgement and queen of pentacles. यहाँ पे एक्वेरियस, लिब्रा, जेमिनाई बहुत स्ट्रॉन्ग है। Then हमारे पास Cancer, Pisces, Scorpio, Capricorn, Virgo, Taurus, ठीक। यहाँ पे एरीज, लियो, सेजिटेरियस, सभी साइंस यहाँ पे मौजूद हैं। यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आप दोनों के बीच में सब कुछ ख़त्म हो चुका है, पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है because of third party situation. Clearly ये तो मुझे दिख रहा है कि बहुत बुरी तरह से एंडिंग हुई है आपकी, आपके पार्टनर के साथ, ठीक। ये देखिए, ये कार्ड्स बता रहे हैं कि आपकी एंडिंग आसान तरीके से नहीं हुई है, बहुत लड़ाई झगड़े, बहुत हर्ट, बहुत तकलीफ़ हुई है। डेफिनेटली मरने के समान तकलीफ़ हुई है आप लोगों को, ठीक। थर्ड पार्टी सिचुएशन की वजह से हो सकता है थर्ड पार्टी पेरेंट्स हों जो न माने हो, रिश्ता ख़त्म हो गया हो, ठीक। हो सकता है थर्ड पार्टी कोई और पर्सन हो उनकी लाइफ में जिसकी वजह से ये सिचुएशन है, लेकिन आपके पार्टनर डेफिनेटली ये सिचुएशन है, करंट सिचुएशन, बहुत ज़्यादा स्टक हैं, बहुत ज़्यादा फंसे हुए हैं, ठीक है। दुखी हैं, खुश तो बिल्कुल नहीं लग रहे हैं। एंडिंग हुई है, पेरेंट्स से बात कर रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं, स्ट्रेटजी बना रहे हैं। एक बहुत टफ साइकिल देखी है पाइल नंबर 3 ने, बहुत टफ साइकिल। हो सकता है लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो, अलग सिटी हो, अलग कंट्री हो, अलग स्टेट हो, ठीक है। टफ साइकिल एंड हो रही है, ख़त्म हो रही है, और इसके लिए ही आया है जजमेंट। डेफिनेटली भगवान कभी गलत नहीं करते हैं, जो भी करते हैं कुछ सोच समझ के प्लान करते हैं, ठीक है। सबकी स्टोरी बहुत खूबसूरत लिखते हैं।
यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ अगर मॉम या डैड थर्ड पार्टी हैं या फाइनेंशियल कंडीशन थर्ड पार्टी है तो काफ़ी हद तक इम्प्रूव हुई है, मान गए हैं, काफ़ी हद तक मानने के चांसेस हैं। अगर थर्ड पार्टी कोई और पर्सन है उनके लाइफ में तो वहाँ से वो निकल सकते हैं, क्योंकि जजमेंट का कार्ड आया है। ठीक है, किसी तरह का जजमेंट वो चाहते हैं भगवान से और ख़ुद भी लेने के पूरे पूरे चांसेस हैं, क्योंकि यहाँ पे आया है एस ऑफ वैंड्स। डेफिनेटली आपकी तरफ आना चाहते हैं, एक सॉलिड स्टेबल कमिटमेंट देना चाहते हैं, सेलिब्रेशन चाहते हैं आपके साथ, न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, because आप सोलमेट्स हो। ठीक, डेफिनेटली आप जिसके साथ डील कर रहे हैं आपके सोल पार्टनर हो सकते हैं। ठीक है, डिवाइन एंजल सब आपके स्पिरिट गाइड सब आपको गाइड कर रहे हैं। अपनी इंट्यूशन की सुनिए, अपनी गट फीलिंग की सुनिए और खुश रहिए। थर्ड पार्टी जो भी थी डिवाइन टाइमिंग पे ख़त्म हो जाएगी। थर्ड पार्टी सिचुएशन, आपके पार्टनर अगर ऑन एंड ऑफ कनेक्शन था या मैरिड थे या सिंगल पेरेंट थे, आपको बहुत मिस कर रहे हैं। उन्हें कोई भी इमोशनली अगर टॉर्चर कर रहा है, कोई उनको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है तो वो सब जानते हैं, सब अवेयर हैं। काफ़ी ज़्यादा उन्होंने फाइनेंशियल स्ट्रेंथ गेन की है, आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, अपनी पावर में आना चाहते हैं। ठीक है, डेफिनेटली लॉन्ग डिस्टेंस लग रहा है मुझे मैक्सिमम लोगों का। तो यहाँ पे अगर आपकी ये सिचुएशन थी तो अभी करंट सिचुएशन मैंने आपको बता दी। अब मैं देखती हूँ कि कब तक बात हो सकती है, नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। Pile number 3 red colour, कब तक बात हो सकती है एंजल्स, कब तक Call Message आ सकता है, साथ ही साथ नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, इनके पार्टनर्स का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है। Number 1, number 3, next action क्या हो सकता है। ओके, अभी पूरी तरह से सेल्फ फोकस्ड है, किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, चाहे जिस भी सिचुएशन में हो, जो भी थर्ड पार्टी हो, पूरी तरह से अपने ऊपर फोकस्ड हैं आपके पार्टनर। अपना खान पान, अपना हीलिंग, अपना सेल्फ लव, अपने पैसों पर ध्यान देना। फाइनेंशियली कुछ लोगों के पार्टनर अभी तक स्टेबल नहीं हैं, कुछ लोगों के पार्टनर बहुत ज़्यादा स्टेबल हैं, बहुत फाइनेंशियली हेल्दी हैं, वेल्दी हैं। यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आप लोगों को अपने पार्टनर, जो भी आपके पार्टनर हैं, कुछ लोगों का फाइनेंशियल कंडीशन अभी ठीक नहीं है, वो उसमें लगे हुए हैं, इम्प्रूव करना चाहते हैं, पूरी तरह से इम्प्रूवमेंट में लगे हैं। कुछ लोगों की लाइफ में जगल कर रहे हैं, बैलेंस लाने की कोशिश कर रहे हैं। नेक्स्ट एक्शन है suffering in silence, definitely suffer कर रहे हैं, आपसे शादी करना चाहते हैं।
उनका जो एम है वो है आपकी तरफ बढ़ना, आपसे शादी करना। भले अभी आपसे उन्होंने बात करना बंद किया हो, किसी सिचुएशन में परेशान हो, जगल कर रहे हैं, बैलेंस लाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे बॉटम से अगर मैं देखूँ तो नंबर 9, नंबर 9, अभी उन्होंने आपसे विड्रॉ किया है। लोग क्या कहेंगे, समाज क्या कहेगा, ये सब सोच के, लेकिन होप नहीं हारी है, अपनी इंट्यूशन की सुन रहे हैं। जल्द आपकी विश पूरी होगी, ठीक। यहाँ पे शादी होगी, नेक्स्ट एक्शन में आया है तो डेफिनेटली शादी निश्चित है, लेकिन थोड़ा समय लग सकता है ऐसा मुझे लग रहा है, क्योंकि अभी उनके लाइफ में काफ़ी ऑब्स्टेकल्स हैं। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें पाइल नंबर 3 के लिए। आपके लिए 2 नंबर इम्पॉर्टेंट है, पाइल नंबर नहीं 4 नंबर इम्पॉर्टेंट है, ये पहले आया था। 4 नंबर इम्पॉर्टेंट है, 4 आवर्स, 4 डेज़, 4 वीक्स या 4 मंथ, ठीक। 4 आवर्स में भी आपके पार्टनर Call Message कर सकते हैं, 4 डेज़ 4 फरवरी को भी कर सकते हैं, ठीक है। 4 इम्पॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। यहाँ पे देखती हूँ एंजल्स पाइल नंबर 3 के लिए क्या गाइडेंस देते हैं, प्लीज़ गाइड करें एंजल्स। अबंडेंस, let go, आपको पास्ट की जो भी नेगेटिविटीज़ हैं उन्हें let go करने की ज़रूरत है। Within the next few months, 4 months के अंदर, within the next few months आपको नेगेटिविटीज़, पुरानी बातों को, पुराने हर्ट को भूलने की ज़रूरत है। आपके लाइफ में अगर आप फाइनेंशियली, आप या आपके पार्टनर परेशान थे तो अबंडेंस आएगी, डेफिनेटली आपका बेस चक्रा हील होगा। साथ ही साथ within the next few months आपके पार्टनर आपकी तरफ नेक्स्ट एक्शन ले सकते हैं। बहुत खूबसूरत है, आपकी विश पूरी होगी जो भी विश आप मांग रहे हैं। सो अगर आपकी सिचुएशन से ये रीडिंग रेजोनेट की हो पाइल नंबर 3, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much, bye bye.